फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं सोन भंडार। आप देख सकते हो हमारे पीछे ये बड़ा सा पहाड़ है। आप देख सकते हैं मेरे पीछे है राजगीर का Vishwa shanti stupa और ये है वो मंदिर। कितना अच्छा है ये, देखो इसको कीड़ा काटा रखा है, इसको हटाओ यहाँ से। बहुत अच्छा, वेरी गुड। तो गाय से प्यार करना चाहिए, गाय बहुत ही प्यारी चीज़ होती है। तो फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं सोन भंडार। आप देख सकते हो हमारे पीछे ये बड़ा सा पहाड़ है। लोगों का मानना है कि इस पहाड़ के अंदर एक गेट है जिसको किसी शंख लिपि के मंत्र द्वारा उसको बंद कर गया कर, करा गया है। और जो नालंदा की यूनिवर्सिटी थी उसमें शंख लिपि पढ़ाई जाती थी, पर नालंदा की यूनिवर्सिटी जो है डिस्ट्रॉय कर दी गई तो उसके साथ शंख लिपि ख़त्म हो गई, तो उस लैंग्वेज को कोई पढ़ नहीं पाता है। तो अगर उस लैंग्वेज को अगर कोई पढ़ ले तो वो दरवाज़ा खुल जाएगा और वहाँ से जो है खजाना निकलेगा। लोगों ने ये भी बताया मुझे, अभी एक बाबा वहाँ मिल गया था, उन्होंने बताया कि भाई अंग्रेज़ों ने इसको खोलने का बहुत ट्राई किया था, तो गोला बारूद सब मार के बहुत ट्राई किया पर कुछ नहीं हुआ। और गवर्नमेंट ने भी बहुत ट्राई किया। पुरातत्व विभाग का कहना है कि अगर हम उसको फोड़ने की कोशिश करते हैं तो उसमें कुछ केमिकल्स है जो ब्लास्ट कर सकते हैं, इसकी वजह से वो लोग नहीं कर रहे हैं ये सब चीज़ें। और बाकी लोगों का मानना है कि अगर वो लिपि मिलेगी तभी वो गेट खुलेगा, अगर वो खुलने लायक होता तो अभी तक ऑब्वियस सी बात है गवर्नमेंट ने खोल दिया होता। तो देखते हैं अभी क्या है नहीं है, अंदर चल के देखते हैं कि एक्चुअल में वो गेट कैसा दिखता है और वो लिपि कैसे दिखती है और कैसा है ये सोन भंडार, कैसा है ये खजाना, कहाँ है, देखते हैं। क्या पता हम लिपि को पढ़ लें और क्या पता आपको शंख भाषा आती हो भाई। चलो चलो भाई तुम्हारा करोड़पति होने वाला है। ये वाला गुफा जो है साफ सुथरा है, इसमें देखते हैं क्या पता इसी में गेट हो। नहीं भाई काफ़ी अंधेरा है, फ्लैश फ्लैश जलाया पड़ेगा। यहाँ पे आवाज़ गूंज रही है मेरी, मैं आपको दिखाता हूँ वो गेट कहाँ है। लाओ जरा कैमरा। ये देखिए, ये जो धारी आप देख सकते हैं, ये पूरी धारी नीचे की तरफ बनी हुई है, यही धारी इस साइड भी बनी हुई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये धारी लग रहा है किसी चीज से वेल्डिंग करके इसको लगा दिया गया। आवाज बहुत गूंज रहा है, प्लीज उसके लिए माफ कर दीजिएगा। और कहते हैं कि इसके ऊपर शंख लिपि में कुछ लिखा गया है, क्या लिखा गया है ये पता नहीं चल रहा है देखने से। और इसके ऊपर जो है तोप गोले बारूद से इधर अटैक भी किया गया है, तो आप देख सकते हो यहाँ पे। और यहाँ एक रुपये का सिक्का है भाई, देखो दो तीन चार, अरे बहुत सारा सिक्का है भाई। और अब हम लोग चलते हैं बाहर।
Z
और जैसे खजाना में होता है आप देख सकते हो यहाँ पर सिक्के हैं बहुत सारे। बाबू खजाना देखो देखो पैसे निकल रहे हैं उसमें से।
ले जाओ ले जाओ, तुम्हारा ही है। ओ तेरी, इधर बीस का नोट है भाई। एक गुफा में हम लोग घुस के आ चुके हैं, उसमें एक दरवाजा था, पर दरवाजे में जो था लेटेस्ट मॉडर्न मॉडर्न सिक्के लगे हुए थे, और एक जगह तो बीस का नोट लगा था गांधी जी वाला। तो पहले तो मैं सिक्का देख के खुश हो गया, यार जरूर खजाना होगा, पर सिक्के को करीब से देखा तो ये तो इंडियन रुपीज है। और फिर बीस रुपए का नोट, तो मैं बोला नहीं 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 भाई, इतना कम खजाना में मैं कैसे करोड़पति बनूंगा। तो अभी हम लोग जा रहे हैं दूसरे वाले गुफा में, इसमें पैसा नहीं मिलेगा भाई तो मैं जान दे दूंगा, सुसाइड कर लूंगा। देखो खजाना मिले ना मिले, लिपि मिल गई। ये लिपि मुझे ऐसा क्यों लग रहा है खुद से खोद के बना दिया लेटेस्ट वाला, पर अच्छा लग रहा है देखने में, बहुत खूबसूरत है ना। क्या लिखा है, मुझे लग रहा है ना ये माँ लिखा हुआ है। As I can see this could be माँ और माँ, whatever it is, it seems like माँ। चलिए अंदर देखते हैं यार, पैसा चाहिए अपने को। यहाँ का तो सिर्फ एक छेद है भाई, पैसा वैसा तो नहीं। No money, no honey, only लिपि, शंख लिपि। दीवार को छू के अच्छा लग रहा है, लग रहा है कि हजारों साल पुराना दीवार है। ये सब क्या है? देखो ये सब ये करतूत कर दिया सब। देखो देखो क्या लिखा है देखो, अनुष्का। चलो पैसा तो नहीं मिला यार, कुछ खजाना वजाना नहीं मिला, गड़बड़ा गया सिस्टम। मुझे लगा था कुछ मिल जाएगा तो मतलब अपना यूट्यूब चैनल स्टैंड हो जाएगा, बट चलो निराशा के साथ हम लोग यहाँ से घर की तरफ जाते हुए we are going to our home. तो घर बैठे बैठे फ्री में हम बंदरों का करतब दिखा देते हैं। ये देखिए, वो देखिए पेड़ हिला रहा है वो चढ़ के, कोई मतलब नहीं है, नशा कर लिया, सस्ता नशा कर लिया। हाँ तो भैया हम लोग अभी सोन भंडार देख के और निकल चुके हैं Vishwa shanti stupa की तरफ। तो आप लोग लाइन पे बने रहे हैं, हम आपको दिखाते हैं राजगीर का वर्ल्ड फेमस Vishwa shanti stupa. तो आप ये जो राइट साइड में देख सकते हैं ये है राजगीर का जंगल सफारी, और यहाँ से आप टिकट वगैरह कटा सकते हैं और जंगल सफारी घूम सकते हैं। ये पड़ता है अपना स्तूपा जाने वाले रास्ते में ही, यहीं से आप ग्लास ब्रिज भी जा सकते हैं। तो वो सारी चीज़ों की जानकारी जो है अंदर मिलेगी। हम आज ग्लास ब्रिज नहीं जा रहे हैं, जंगल सफारी नहीं जा रहे हैं, हम जा रहे हैं Vishwa shanti stupa. उधर दिखा दो कितना खूबसूरत है। और ये यहाँ से सीधे अगर हम जाएंगे तो बोध गया पहुंच जाएंगे, नवादा पहुंच जाएंगे, और लेफ्ट जाएंगे तो पहुंच जाएंगे Vishwa shanti stupa. देख सकते हैं कितना खूबसूरत दोनों साइड में पेड़ लगाए हुए हैं फूलों के, बहुत ही ज्यादा खूबसूरत लग रहे हैं। और यहाँ से करीब पाँच सौ मीटर दूर है Vishwa shanti stupa. तो फटाफट हम लोग वहाँ पहुँचते हैं पार्किंग वाले एरिया में। अब जरा गाड़ी उड़ी को पार्किंग किया जाए। और आप देख सकते हैं ये बोर्ड लगा हुआ है, इस पे लिखा हुआ है अगर हम सीधे जाएंगे तो Vishwa shanti stupa और आकाशीय रज्जु मार्ग एरियल रोप, रोपवे है और उसके नीचे है गृद्धकूट वल्चर्स पीक, वो भी उधर ही है, तो हमें उधर ही जाना है। और घोड़ा कटोरा उसके बाद हम जाने वाले हैं, तो आप लाइन पे बने रहें। और पार्किंग शुल्क का जो है वहाँ पे लिस्ट दिया हुआ है, टोटो, मारुति कार, मोटरसाइकिल, स्कूटी का जो है पंद्रह रुपया है। तो चलिए बाइक को पार्किंग में लगाते हैं और उसके बाद घूमते हैं Vishwa shanti stupa. तो भाई जो बाइक की पार्किंग है वो लेफ्ट में है, राइट में नहीं है, तो आप राइट गाड़ी को ना मोड़े, वहाँ आप सीधे चले जाएं इस बोर्ड से और लेफ्ट में आपको गाड़ी की पार्किंग मिल जाएगी। आप देख सकते हो बहुत सारी बाइक्स लगी हुई हैं और ये चचा बुला लिए हैं हमको, तो हम यहाँ पे लगा देते हैं बाइक को।
यात्रीगण कृपया ध्यान दें, जो भी पर्यटक अपनी
और ये लग ये है अपना पार्किंग का टिकट, जिसका प्राइस है फिफ्टीन रुपीज़ ओनली। डेट वेट भी लिख दिया भैया ने। और अपनी जो गाड़ी है वहाँ पे लग चुकी है और अब हम लोग बढ़ चुके हैं आकाशीय रज्जु मार्ग के तरफ। यहाँ पहुँचेंगे, यहाँ पे एक मैडम जी है जो हमेशा चिल्ला चिल्ला के जो है यहाँ के नियम कानून बताती रहती हैं, तो आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा, तो सुनते रहिए इनकी बातों को।
टिकट लेने हेतु सिर्फ कैश का प्रयोग होता है, ऑनलाइन पेमेंट की सुविधा नहीं। यात्रीगण कृपया ध्यान दें, जो भी पर्यटक अपनी गाड़ी रोड के साइड में लगाए हैं वो अपनी गाड़ी पार्किंग एरिया में लगाए, नहीं तो आपके गाड़ी का नो पार्किंग एरिया का फाइन हो सकता है।
और ये सब भी होता है, समझ सकते हैं आप।
यात्रीगण कृपया ध्यान दें, टिकट काउंटर पर महिला एवं पुरुष के लिए अलग अलग काउंटर की व्यवस्था की गई।
ये लग रहा है टिकट काउंटर है रोपवे का।
आठ लोग एक साथ बैठते हैं। केबिन रोपवे में टिकट दर एक सौ बीस रुपए प्रति व्यक्ति है। यात्रीगण कृपया ध्यान दें, टिकट लेने के लिए परिवार के एक व्यक्ति टिकट काउंटर पर जाएंगे, बाकी सदस्य बाहर इंतजार करेंगे।
देर से बोल रही थी कि टिकट लेकर बाहर नहीं जाना, बाहर नहीं जाना। अब समझ में आया क्यों नहीं जाना है। साला इतना बड़ा लाइन है, आदमी बाहर जाएगा नहीं तो क्या करेगा, लाइन में कब तक खड़ा रहेगा बताओ। दिखाओ जरा लाइन,
जब आपका टिकट आ जाएगा। यात्रीगण कृपया ध्यान दें, टिकट काउंटर पर महिला एवं पुरुष के लिए अलग अलग काउंटर की व्यवस्था की गई है, इसलिए महिला एवं पुरुष अपने अपने लाइन में रहेंगे।
सौ डेढ़ सौ आदमी खड़ा है यहाँ। और ये आंटी मेरा वीडियो खराब कर रही है बार बार बोल बोल के, तो आंटी को इग्नोर करना प्लीज। पहुंच चुके हैं हम लोग ऊपर। आप देख सकते हैं कितना हरा भरा जगह है, ये पूरा पेड़ लगा हुआ है चारों तरफ। यहाँ से बता रहे हैं कि सौ मीटर का जो है ट्रैकिंग करना है और सौ मीटर ट्रैक करके हम पहुंच जाएंगे Vishwa shanti stupa. देख सकते हैं मेरे पीछे है राजगीर का Vishwa shanti stupa, कितना खूबसूरत दिख रहा है, आप देख सकते हैं। व्हाइट मार्बल एकदम बहुत ही अच्छा। और गौतम बुद्धा की जो है चारों तरफ चार पांच मूर्तियां लगा रखी हैं, मैं आपको दिखाऊंगा कुछ देर बाद। और यहाँ पे जैसे ही आप घुसते हो ना, यहाँ पे बहुत सारे फोटोग्राफर्स हैं जो फोटो खींचने के लिए बोलते हैं, तो कुछ पचास सौ रुपये लेते हैं, तीस पचास रुपये। तो मैं एक बार बात कर लेता हूँ उनसे, देखता हूँ क्या बोलते हैं।
पचास का है, सौ का भी है।
पचास का सौ का में क्या है?
ए फोर साइज सौ रुपये का है, पचास का पाँच सात का भी है।
अच्छा, बाकी यहाँ पे आने का कोई टिकट विकट लगता नहीं है, फ्री में आप आ सकते हो। वो जो रोपवे का है वो सीन है, अदरवाइज आप पैदल भी आ सकते हो, सीढ़ियों से भी आने का रास्ता है।
बाकी ऐसा कुछ वो नहीं है, देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। यहाँ पे दस मिनट बैठिए और फोटो वोटो खिंचाइए। बाकी नीचे का जो व्यू है, बहुत सारे पहाड़ दिखते हैं, नीचे और भी छोटे छोटे मंदिर है, वो सब सब आप जाके देख सकते हैं। तो आइए थोड़ा करीब से देखते हैं कैसा दिखता है Vishwa shanti stupa. और हाँ, यहाँ पे बगल में ही एक बौद्ध मंदिर भी है, तो हम वहाँ पे भी जाने वाले हैं, तो आपको बौद्ध मंदिर भी दिखाएंगे। मैंने सुना है कि बहुत ही ज़्यादा सुकून मिलता है मंदिर में जाने के बाद, तो एक बार चलिए पहले हम लोग स्तूपा को घूम लेते हैं और फिर चलते हैं बौद्ध मंदिर। अभी मैंने सुना जो मंदिर में है, क्या बोलते हैं उसको, ढोल की आवाज़ आ रही है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। और वो मंदिर है, दिखा दो।
সত্যি রাজগীর তো এটাই, এটাই তো রাজগীর।
हाँ इधर। तो अभी हम लोग चलते हैं, मंदिर को विजिट करते हैं, देखते हैं आखिर ये किस चीज़ की आवाज़ है और इतना भीड़ क्यों है वहाँ पे। मंदिर से जो है एक ढोल की आवाज़ आ रही है लगातार, डम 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 डम। देखते हैं आखिर क्या है वो, क्या हो रहा है। मुझे लगता है कि वहाँ पे मॉन्क्स जो है मेडिटेट कर रहे हैं। और ये है वो मंदिर जिसमें जो है वीडियो करना मना है। बताओ भाई साहब, मेरी आंखें जो चीज़ें देख सकती हैं वो शायद आप नहीं देख पाओगे क्योंकि बहुत ज़्यादा धुंध है। यहाँ से जो पहाड़ का व्यू है ना यार, क्या बताऊँ मैं, वो my God, बहुत ही सुंदर, बहुत खूबसूरत लग रहा है। वापस मैं नेपाल पहुँच गया हूँ। <laughs> राजगीर में इतना अच्छा सोचा नहीं था मैंने। अगर आप देख पा रहे हैं, अगर आपको दिख रहा है तो ये है वो खूबसूरत पहाड़। मैं थोड़ा डार्क करके दिखाता हूँ, नहीं हो रहा कुछ, पर अच्छा। इस पगोड़ा के जस्ट बगल में मुझे दिखे हैं कुछ बुद्धिस्ट झंडे, तो हम उसके तरफ बढ़ रहे हैं। देखते हैं कि उस साइड ऐसा क्या छिपा है कि कुछ लोग वहाँ पे जाकर गोल गोल घूम रहे हैं। और यहाँ पे बहुत सारे छोटे छोटे स्तूपा बने हुए हैं। कुछ लोगों को ये स्तूपा मिल गया इधर आगे घूमने के लिए, और हमने भी अब इससे देख लिया है। अब हम लोग जा रहे हैं घोड़ा कटोरा घूमने के लिए, तो लाइन पे बने रहिए, आपको दिखाते हैं घोड़ा कटोरा। अच्छा लग रहा है ये जापान। जाते समय भी लाइन, आते समय भी लाइन, पूरा लाइन ही लाइन। क्या बताएं आपको, बहुत परेशानी।
यहाँ पे दो रोपवे हैं, एक जो कैबिन वाला है और एक सिंगल वाला। तो सिंगल वाले का प्राइस कम है, पर अब सिंगल वाला बंद हो चुका है, कैबिन वाला ही चल रहा है। बंद हो गया क्या? कितना बजे? ओ कितना टाइम हो गया जी? नहीं जा सकता दस मिनट के लिए? नहीं, चलिए ठीक। हाँ हाँ, फिर कल कल कितना बजे खुलेगा? सुबह में। तो हम लोग घोड़ा कटोरा की तरफ बढ़ रहे थे, तभी हमें पता चला कि घोड़ा कटोरा बंद हो चुका है और ये जानकर हमें बहुत ही ज़्यादा दुख हुआ। और चूंकि अब बहुत ज़्यादा शाम हो चुका है तो अब हम लोग निकलेंगे पटना के लिए। चार पचास हो गया है, हमें छः बजे तक पटना पहुंचना है। ये आदेश है हमारा घर से कि भाई छः बजे तक आ जाना है आपको। ये जितने भी आप घोड़ा गाड़ी देख रहे हैं, ये सारे घोड़ा गाड़ी शांति स्तूपा से वो जो कुंड है अपना ब्रह्म कुंड, वहां तक का पचास रुपए लेते हैं। इनका परमिट वहीं तक है, वहीं तक ये लोग चला सकते हैं, उसके आगे इनका चलाना मना है। तो ये लोग आपको पचास रुपए में वहां तक छोड़ देंगे। तो इसी के साथ राजगीर का ट्रिप खत्म होता है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ यार इसको थोड़ा शेयर करो, लाइक वाइक करो, थोड़ा सपोर्ट करो भाई को यार। मतलब पूरा पटना टू कश्मीर वाले सीरीज में कुछ सपोर्ट ही नहीं आया आप लोगों का, थोड़ा कुछ कर दो यार, थोड़ा सा सपोर्ट कर दो प्लीज। चलो मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए राम राम, नमस्कार। अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए, बाय बाय।